विपक्ष की हालत ऐसी हो गई है कि हर दिन किसी न किसी विपक्षी दल का नेता CBI या अन्य किसी न किसी जांच एजेंसी की जांच का सामना कर रही है। विपक्ष की हालत अब उस सियार की तरह हो गई है जिसे शोर मचाने से अधिक कुछ नहीं आता। विपक्ष के नेता ईमानदारी की बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन है अंदर से एकदम खोखले। विपक्ष की कथनी और करनी में भी बड़ा फर्क है। वह कहते कुछ और है, लेकिन करते कुछ और है। भ्रष्टाचार के पहाड़ पर बैठे विपक्ष को अब केंद्र की एजेंसी धीरे धीरे नीचे उतारने में लगी है। TMC के नेता अडानी के मामले पर PM Modi और पूरी भाजपा पर आरोप लगाते हैं कि वह अडानी के साथ मिले हुए हैं। भाजपा भ्रष्टाचार करती है, लेकिन जब जांच परवान चढ़ती है तो इन्हीं के नेता पैसा लेकर सवाल पूछते भी पकड़े जाते हैं, तो दूसरी ओर पैसा लेकर नौकरी लगवाते भी पकड़े जाते हैं। विपक्ष को लगता है कि वही सबसे ज्यादा होशियार है, बाकी सब बेवकूफ, लेकिन उन्हें ये नहीं पता है कि हर बाप का एक बाप होता है जिसे हम दादा कहते हैं। PM Modi का साफ कहना है, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, फिर भले ही किसी भी राज्य में सरकार किसी भी दल की हो। बताते हैं आपको सब कुछ विस्तार से कि TMC के किस नेता के घर पड़ा छापा और क्या थे कारण। केंद्रीय जांच ब्यूरो ने मुर्शिदाबाद जिले में एक तृणमूल Congress विधायक के आवास से 28 लाख रुपए कैश और बंगाल शिक्षा विभाग में नौकरी के लिए रिश्वत घोटाले से संबंधित दस्तावेज जब्त किए। संघीय एजेंसी के अधिकारियों ने कहा कि राज्य भर में आठ स्थानों पर एक साथ छापेमारी की गई। मुर्शिदाबाद के डोमकल निर्वाचन क्षेत्र के विधायक जकीकुल इस्लाम के घर और एक निजी बीएड कॉलेज, कोलकाता नगर निगम के पार्षद बप्पादित्य दास गुप्ता के आवास, साल्ट लेक के पार्षद देवराज चक्रवर्ती के दो घर और उत्तर बंगाल के कूच बिहार जिले में व्यवसायी श्यामल कर और उनके भाई सजल के घर और एक निजी बीएड कॉलेज पर छापेमारी की गई। इस्लाम दास गुप्ता और चक्रवर्ती ने दावा किया कि वे ना तो घोटाले से जुड़े थे और ना ही स्कूल कर्मचारियों की भर्तियों में कोई भूमिका निभाई थी, जिसकी जांच CBI और ईडी मई 2022 में कलकत्ता उच्च न्यायालय द्वारा पारित आदेशों के तहत कर रहे हैं। चक्रवर्ती ने मीडिया को बताया कि CBI ने उनकी प्रॉपर्टी पर भी छापा मारा, जहां उनकी पत्नी अदिति मुंशी TMC विधायक और प्रसिद्ध लोक गायिका एक संगीत विधायक चलाती है। इस्लाम ने अपनी पार्टी के सहयोगियों को बताया कि उनके घर से जब्त किए गए 28 लाख रुपए एक बेची गई प्रॉपर्टी के थे। CBI ने उनके डोमकल स्थित आवास से कुछ आभूषण भी जब्त किए हैं। देर शाम तक छापेमारी जारी रहने के बावजूद ना तो CBI और ना ही इस्लाम ने बरामदगी पर कोई आधिकारिक बयान दिया।
इस्लाम ने मीडिया को बताया, मैं विधानसभा सत्र में भाग लेने के लिए कोलकाता में हूं। मैं राज्य सरकार से अनुमति लेकर कॉलेज चला रहा हूं। मैं किसी भी किसी भर्ती घोटाले में शामिल नहीं था। TMC के नेता जिस तरह से भ्रष्टाचार के केस में संलिप्त नजर आ रहे हैं, उसको देखकर तो ऐसा लग रहा है कि उनका राजनीतिक जन्म भ्रष्टाचार करने के लिए ही हुआ है।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।